हेलो क्लास सिक्स बेटा लास्ट वीडियो में हमने एक्सरसाइज 14.3 कंप्लीट की थी और आज हम करेंगे एक्सरसाइज 14.4। इस एक्सरसाइज में थ्री क्वेश्चंस हैं, तीनों क्वेश्चंस हमारे कवर होंगे आज ही की वीडियो में। बहुत ही इजी स्टेप्स से मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। इजी मेथड मैं आपको क्लियर कर दूंगा, कॉन्सेप्ट आपको समझा दूंगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है। तो वीडियो को बहुत ही केयरफुली आप देखिएगा, हर एक स्टेप को समझ लीजिएगा। कोई प्रॉब्लम हो हमें वीडियो के comment box में राइट कर दीजिएगा, ठीक है। या मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सएप नंबर भी प्रोवाइड करता हूँ, वहाँ पर आप अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। जल्दी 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 से शुरू करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन को हम रीडिंग कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, draw any line segment A B. एक लाइन सेगमेंट ए बी हमें ड्रॉ करना है। Mark any point M on it. इस पर हमें कोई एम पॉइंट लेना है। थ्रू एम, एम से draw a perpendicular to A B. एक हमें परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है ए बी लाइन सेगमेंट पर। यूज रूलर एंड कंपास, हमें रूलर और कंपास का यूज़ करना है। एक्चुअली परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर आप पहले समझ लीजिए एक्चुअल में होता क्या है। मैं एक छोटा सा रफ डायग्राम आपको बना देता हूँ। एक ही हमारी कोई, अ, स्ट्रेट लाइन है, ये समझ लीजिए एक लाइन सेगमेंट है। एक दूसरी ऐसी लाइन जो इससे 90 का एंगल बनाएगी यहाँ पर, ठीक है, इस टाइप से। एक दो लाइन सेगमेंट्स या दो कोई भी लाइन एक दूसरे से जब कट करती हैं और 90 का एंगल ड्रॉप करती हैं, वहाँ पर 90 का एंगल बनाती हैं, तो वो एक दूसरे का परपेंडिकुलर कही जाती हैं, ठीक है। तो it means अगर मैं इसका नाम ए बी रख दूं, ठीक है, ओके, और इसका नाम रख दूं पी क्यू, तो हम लिखेंगे A B perpendicular to P Q या P Q perpendicular A B, इस तरह से हम कह सकते हैं, ठीक है। तो हमें कुछ फिगर इस तरह की बनानी है कि हमारे पास ए बी एक लाइन सेगमेंट है, इसके एम पॉइंट से यहाँ से इस पर ही एक पॉइंट एम है यहाँ पर, वो हमें परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। कुछ इस टाइप की फिगर आपके पास आएगी, ठीक है। ये आपके पास ए बी एक लाइन सेगमेंट होगा, ठीक है, और ये आपके पास कोई एम पॉइंट होगा, यहाँ पर कहीं भी हम ड्रॉ कर सकते हैं, ले सकते हैं इसको। और इसके बाद एक 90 का एंगल बनाती हुई हमारे पास कुछ इस टाइप की लाइन होगी, ठीक है। इसका नाम हम कुछ रख देंगे एम पी रख दीजिए, ठीक है। तो ये 90 का एंगल ड्रॉ करेगी, इस टाइप की फिगर हमारी बनने वाली है, ठीक है।
तो बस चलिए जल्दी से बनाते हैं इसको। रूलर कंपास का यूज़ करना है तो सबसे पहले हम एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर लाइन सेगमेंट हम एक्चुअली बना रहे हैं। ये लाइन सेगमेंट हमारा ड्रॉ हो चुका है, इसका नाम हम रख देते हैं ए बी। इसका एक पॉइंट हमारा ए है और एक पॉइंट हमारा बी है। विदाउट एनी मेजरमेंट आप इसको करेंगे। Mark any point M on it. Question पर हमें लिखा हुआ है कि कोई पॉइंट हम इस पर ले लेंगे, तो एम पॉइंट हमने मान लीजिए यहाँ पर ले लिया है, ये एम पॉइंट है। परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, एक इस तरह की मेज़रमेंट ले ली ले ली है कि कम से कम हमें इतना डिस्टेंस हमारा वन फिंगर हमारी यहाँ पर टच करे जहाँ पेंसिल होती है, तो कम से कम इतनी डिस्टेंस हम ले लें। और इतनी डिस्टेंस लेने के बाद हम अपने कंपास का पॉइंट रखेंगे, कंपास की नोक रखेंगे एम पर, थोड़ा सा प्रेस करके, और इस एम के दो तरफ, ठीक है, इस एम के दोनों तरफ लेफ्ट एंड राइट साइड में यहाँ पर हम आर्क लगा लेंगे, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे, देखिए मैंने इस तरह से आर्क लगाया, एक तो पॉइंट हमारा यहाँ कट जाएगा, ठीक है, और एक पॉइंट हमारा कट जाएगा यहाँ पर, ठीक है। इस तरह से ये हमारा दो पॉइंट्स आ जाएंगे, ठीक है। इस पॉइंट को आप चाहे वन टू राइट कर दीजिए, वन टू, ठीक है, ये वन टू पॉइंट आ गए, ठीक है। इनका हमने नेमिंग कर दी, कुछ आप अल्फ़ाबेट भी रख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। अब हमको क्या करना है, थोड़ा सा हम इस मेज़रमेंट को बढ़ा लेते हैं, ठीक है। इस मेज़रमेंट को हमने थोड़ा इंक्रीज़ कर लिया और यहाँ से पॉइंट नंबर वन से हम एक आर्क लगाते हैं ऊपर की ओर, ठीक है, ऊपर की ओर एक आर्क हमने लगा दिया इस तरह से। अब इसी मेज़रमेंट को लेकर हम टू पॉइंट पर जाएंगे, कंपास को रखेंगे और यहाँ से हम क्या करने वाले हैं, एक पॉइंट लगा दिया हमने जो पहले वाले आर्क को कट कर रहा है, ठीक है। इस पॉइंट का हम नाम रख देते हैं कुछ पी, ठीक है। यहाँ पर एक ये पॉइंट आ गया है पी। अब हम इस एम पॉइंट से पी को ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है। एम पॉइंट से पी को हमने ज्वाइन करना है, बहुत ही नीट एंड क्लीन, बहुत ही ध्यान से करना पड़ेगा इसको, ठीक है। ये हमने इसको लाइक this join कर दिया। आप देख पा रहे हैं कि जो एम पी जो एक लाइन है ये परपेंडिकुलर हमारा ड्रॉ हो चुका है, कहाँ पर, ए बी पर। तो ये हमारा मेथड हो गया है परपेंडिकुलर ड्रॉ करने का। एक लाइन हमने ड्रॉ कर ली है, लाइन सेगमेंट हमने ए बी ड्रॉ कर लिया है, एक पॉइंट हमने एम ले लिया है यहाँ पर। एम के दोनों तरफ ए बी पर हमने कट लगा लिए, वन एंड टू पॉइंट्स आ गए आपके पास। इन दोनों पॉइंट्स से ऊपर की तरफ हम आर्क लगाएंगे जो कि कटे होंगे पी पर। पी को एम से हमने ज्वाइन कर दिया और इसको हम मेज़र करके बता भी सकते हैं कि हमारे पास ये 90 है या नहीं है। देख लीजिए एक बार इसको हम चेक भी कर लेते हैं, लाइक दिस लुक। देखिए बिल्कुल 90 के ऊपर जाती हुई लाइन और ये बेस है हमारा लाइन, ठीक है, एक्यूरेट 90 का हमारा बन चुका है। तो इस तरह से हमारा ये कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास, रीडिंग करते हैं carefully. Draw any line segment P Q. एक हमें line segment P Q draw करना है, okay. Take any point R not on it. हमें एक पॉइंट are लेना है जो इस लाइन सेगमेंट पर ना हो, यानी पी क्यू के ऊपर आर नहीं लेना, आपको आउटसाइड लेना है, ठीक है। तो जो आप लाइन सेगमेंट बनाएंगे ये पी क्यू, इसके अपवर्ड या डाउनवर्ड आप कहीं पर भी पॉइंट ले सकते हैं। थ्रू आर, आर से draw a perpendicular to P Q. हमें परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है आर से इस पी क्यू लाइन सेगमेंट पर। Use ruler and set square. Set square और रूलर का हमें यूज़ करना होगा। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। चलिए सबसे पहले हमको क्या करना है, एक लाइन सेगमेंट हम ड्रॉ कर रहे हैं लाइक this, ठीक है। इसको स्केल को बहुत ही हमें केयरफुली पकड़ना है और ये हमारा लाइन सेगमेंट बन चुका है। इसकी हम नेमिंग कर देते हैं, that is the point P, that is point Q. P Q is line segment, okay. ये लाइन सेगमेंट हमारा आ चुका है पी क्यू। अब हमको क्या करना है, ठीक है, इस लाइन सेगमेंट पी क्यू पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है किसी आउटसाइड पॉइंट से। तो हमें यहाँ पर एक्चुअली एक पॉइंट ले लेना है लाइक this. इस पॉइंट का नाम हम रख देते हैं आर, ठीक है। एक हमने पी क्यू लाइन सेगमेंट से अपवर्ड डायरेक्शन में एक ले लिया है, ठीक है, ऊपर की तरफ ले लिया है हमने आर पॉइंट। अब इस आर पॉइंट से हमको एक परपेंडिकुलर इस पर ड्रॉ करना है using set square and ruler, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको सेट स्क्वायर बता देता हूँ। टू टाइप्स की हमारे पास यहाँ पर सेट स्क्वायर हो, होती हैं, आप इन दोनों में से कोई सी भी एक यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मैं इस वाली सेट स्क्वायर का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, ओके। तो ज़रा आप ध्यान से देख लीजिएगा इसको हमें कैसे करना है, राइट। देखिए सबसे पहले हमको अपना स्केल लेना है, रूलर लेना है और इस रूलर को इस पी क्यू के अलोंग बिल्कुल मिलाते हुए इस तरह से प्लेस कर देना है, ठीक है। बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए, हमको बिल्कुल पी क्यू लाइन से मिलाते हुए इसको बहुत अच्छी तरह प्रेस करके पकड़ लेना है ताकि ये हिले नहीं, ठीक है। स्केल आपका बिल्कुल हिलना नहीं चाहिए। अब ये जो हमारी सेट स्क्वायर है, इसका ये जो साइड्स हमारी क्या बना रही हैं, राइट एंगल बना रही है, इसको हम कुछ इस तरह से यहाँ पर रखने वाले हैं, ठीक है। इसको हम यहाँ पर रखेंगे थोड़ा सा स्केल को दबाकर, और यहाँ पर इसको इस तरह से स्लाइड करना है, ठीक है। अपनी सेट स्क्वायर को हमको इस तरह से क्या करना है, इस लाइन के ऊपर, इस स्केल के ऊपर अपने क्या करना है, स्लाइड करना है। इस तरह स्लाइड करने से हमारे पास ये जो ये वाला हमारा साइड है राइट एंगल वाला, एक साइड हमारा इसको टच करना चाहिए स्केल को, और एक हमारा इसको टच करना चाहिए। तो जहाँ ये टच करे वहाँ पर हम इसको रोक देंगे, ठीक है। बहुत ध्यान से देखिएगा, इसको मैं स्लाइड कर रहा हूँ इस लाइक this, इसको मैंने यहाँ स्लाइड कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर अब देखिए कि हमारा ये वाला बिल्कुल आर पर टच कर रहा है, ये पॉइंट यहाँ पर आर पर टच कर रहा है। स्केल को आप बहुत ही केयरफुली हटा दीजिएगा, इसको आप बहुत अच्छे से प्रेस कर लीजिएगा, यहीं पर हिलना नहीं चाहिए बिल्कुल भी, ठीक है। और बिना इसके हिले हुए आप क्या करेंगे, एक यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे नीचे की तरफ, ठीक है। बहुत ही केयरफुली ड्रॉ करेंगे, बिल्कुल भी हिलना नहीं चाहिए, ठीक है। देख लीजिए, अब धीरे से इसको हटा देते हैं। अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आर से इस पी क्यू पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ हो चुका है। तो अब इसका नाम हम रख देते हैं यहाँ पर, इस पॉइंट का नाम हमने रख दिया है एम, ठीक है। तो ये जो आर एम है ये परपेंडिकुलर हो जाएगा पी क्यू पर, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। अब एक बार फिर से देख लेते हैं। सबसे पहले हमने पी क्यू एक लाइन सेगमेंट खींच लिया है, ठीक है। और इसको हम पी क्यू पर रख देंगे स्केल को अपने बिल्कुल मेजर करके, ठीक है, इस तरह से। और हमको ये सेट स्क्वायर बिल्कुल सेम इस तरह से करके स्लाइड करना है जहाँ तक वो हमारा आर को टच करती है, ठीक है। बिल्कुल सेम हमारे पास इस तरह से बिल्कुल चलाना है इसको, और ये हमारा आ चुका है। यहाँ पर हम आर से एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा परपेंडिकुलर ड्रॉ हो जाता है, ठीक है। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। बहुत ही इजी हमारी कंस्ट्रक्शन थी, ठीक है। चलिए अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
अब क्वेश्चन नंबर थर्ड को रीडिंग कर लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। ड्रॉ ए लाइन एल, एक हम लाइन एल ड्रॉ कर लेंगे and a point X on it, और इस पर एक पॉइंट हम एक्स मार्क कर लेंगे, ठीक है। थ्रू एक्स, एक्स से हमें क्या करना है, draw a line segment X Y, एक हमें लाइन सेगमेंट बनाना है X Y perpendicular to L, जो कि एल के परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। इतना काम होने के बाद हमको एक और कंस्ट्रक्शन करना है। Now draw a perpendicular to X Y, और ये जो परपेंडिकुलर आएगा हमारा एक्स वाई, इस पर फिर से आपको एक परपेंडिकुलर बनाना है वाई पॉइंट पर, ठीक है। चलिए यूजिंग रूलर एंड कंपास हमें ये वर्क करना होगा। सबसे पहले एक लाइन हम ड्रॉ करने वाले हैं एल, ठीक है। बहुत ही इजी कंस्ट्रक्शन है। सबसे पहले एक हमने लाइन ड्रॉ कर लेनी है लाइक this, ये आपकी लाइन ड्रॉ हो चुकी है, ठीक है। इसकी हम नेम कर लेते हैं एल, एल हमारे एक लाइन आ चुकी है। इस पर हम एक पॉइंट ले लेते हैं यहाँ पर, that is x, ठीक है। हमको क्या करना है, इस एक्स से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, चाहे आप ऊपर कर लीजिएगा और चाहे नीचे कर लीजिएगा, कोई मैटर नहीं है इसमें, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करने वाले हैं, अपना कंपास लेंगे, ठीक है, लाइक this, और इस कंपास से हम इस एक्स के दोनों तरफ पॉइंट लेंगे वन टू वन, ठीक है। हिलना नहीं चाहिए बिल्कुल भी, और ना आपकी मेज़रमेंट आगे पीछे होनी चाहिए, बिल्कुल एक्यूरेट आपका होना चाहिए। एक्स से आपने दो जगह पॉइंट लगा लिया है, ठीक है। एक पॉइंट इधर लगा दिया एक्स के लेफ्ट साइड में और एक एक्स के राइट साइड में, ये दो पॉइंट्स आ गए हैं आपके, ठीक है। अब इसके आगे इन दो पॉइंट से हम क्या करने वाले हैं, ठीक है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के लिए हम थोड़ा इसको इंक्रीज कर लेते हैं और ऊपर की तरफ आप जैसे यहाँ देख पा रहे हैं इन दो पॉइंट से, ये जो दो पॉइंट्स हमारे आए हैं वन टू, इनका नेमिंग आप कर सकते हैं। एक पॉइंट वन आया है, एक पॉइंट टू आया है। इस टू पॉइंट से और इस वन पॉइंट से आपको ऊपर की तरफ दो आर्क लगा लेने हैं जो एक दूसरे को कट करेंगे लाइक this, ठीक है। ये हमने कट कर दिया, आप देख पा रहे होंगे दोनों एक दूसरे को कट कर दिया है, ठीक है। अब सिंपली इस पॉइंट को, ये जो हमारे इंटरसेक्शन पॉइंट आया है दोनों आर्क का, इसको हम एक्स से क्या कर देते हैं, ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है। इसको हम ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है। और ज्वाइन करने के बाद यहाँ पर एक हम पॉइंट राइट कर देते हैं, इसका नाम रख लेते हैं हम वाई, ठीक है। तो ये जो एक्स वाई है, ये जो एक्स वाई लाइन सेगमेंट होगा, ये हमारी इस लाइन एल पर क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। इतना तो काम हमारा हो चुका है। अब हमें एक काम और करना है, ये जो एक्स वाई लाइन सेगमेंट आया है इस पर फिर से हमें एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है इस पॉइंट पर, वाई पॉइंट पर, ठीक है, वाई पॉइंट पर करना है। तो हम सिंपली क्या करेंगे, एक छोटी सी डिस्टेंस लेंगे। जैसे अभी हमने एक्स के दोनों तरफ आर्क लगाया था, इसी तरह हम वाई के दोनों तरफ आर्क लगाने वाले हैं। देखिए लाइक this, हमने वाई पर रख दिया पॉइंट, ठीक है, वाई पर हमने पॉइंट रख दिया है और वाई, वाई के दोनों तरफ, ठीक है। अब लाइक this देखिए यहाँ से हमने आर्क लगा दिया है और ये भी आर्क लगा दिया है, ठीक है, देख पा रहे हैं आप। अब ये पॉइंट आ गए हमारे that one, ये पॉइंट आ गया है थ्री, ये पॉइंट आ गया हमारे पास फोर। अब पॉइंट थ्री और फोर से हमें फिर से आर्क लगाना है, ठीक है। इसको थोड़ा मेज़र को हम बड़ा कर लेते हैं और थ्री पर रखा हमने, थ्री पॉइंट पर रखा और एक आर्क लगा दिया लाइक this, ये आप देख पा रहे हैं, ये आर्क लगा दिया। इसी तरह हमने फोर पर रखा और फोर पर रखने के बाद, ठीक है, फोर पर रखने के बाद हमने एक और आर्क लगा दिया। ये दोनों आर्क एक दूसरे को कट करेंगे, ठीक है। एक पॉइंट यहाँ पर हमारे पर ये आ चुका है, ये पॉइंट आ चुका है that one, ये हमारे पास पॉइंट आ गया। इस पॉइंट को हम वाई से ज्वाइन कर देंगे, ठीक है, वाई से ज्वाइन कर दिया हमने इस पॉइंट को और यहाँ पर हम इसका नेम रख देंगे कुछ, ठीक है, इसका नाम रख देते हैं draw a perpendicular to X Y at Y, Y पर एक परपेंडिकुलर, इसका नाम हमने रख दिया एम, ठीक है। तो एम वाई परपेंडिकुलर हो जाएगा किसके, एक्स वाई के। तो इस तरह हमने दो परपेंडिकुलर ड्रॉ किए हैं, ठीक है। एक तो किया हमने एक्स वाई, एक्स वाई, ठीक है, परपेंडिकुलर का साइन लगा देंगे, ये साइन होता है परपेंडिकुलर का। एक्स वाई परपेंडिकुलर है किसके, एल के, और ये जो एम वाई हमने बनाया, ठीक है, एम वाई, एम वाई, ये परपेंडिकुलर किसका है, एक्स वाई पर, ठीक है। इससे पता लगता है कि ये वाई पॉइंट पर बना हुआ है, ठीक है। और मैं यहाँ पर नोट कर देता हूँ, ये जो साइन होता है that is perpendicular का साइन होता है, परपेंडिकुलर, ठीक है, ये परपेंडिकुलर का साइन होता है इस टाइप से, ये 90 का एंगल शो करता है हमें, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने नोट कर दिया एक्स वाई परपेंडिकुलर एल और M Y perpendicular to X Y, ठीक है। तो ये हमारी कंस्ट्रक्शन हो गई है। एक बार फिर से मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। पहले लाइन हमने एल ड्रॉ कर ली है, यहाँ पर एक पॉइंट एक्स ले लिया, एक्स के दोनों तरफ हमने कंपास से आर्क लगा दिया लाइक this, ठीक है, इस तरह से आर्क लगा दिया, यहाँ पर हमने ये आर्क लगा दिया और इधर आर्क लगा दिया, ठीक है, बिल्कुल एक्यूरेट डिस्टेंस लेकर ये दोनों पॉइंट आ जाएंगे। इससे हमने ऊपर की तरफ आर्क लगाए, ठीक है, लाइक this, ऐसे आर्क लगा दिया और इस तरह से आर्क लगा दिया, आर्क लगा दिया, ये पॉइंट आ गया हमारे पास एक, इसको एक्स से मिलाते हुए आगे बढ़ाया, यहाँ पे एक पॉइंट ले लेंगे वाई, तो एक्स वाई परपेंडिकुलर हो गया एल। फिर इस वाई के दोनों तरफ यहाँ आर्क लगा देंगे, छोटी मेजरमेंट लेकर 3.4 आ गए, 3 से इधर और 4 से इधर आर्क लगा दिया तो ये पॉइंट आ गया, इस पॉइंट से इसको मिला दिया और ये पॉइंट हमने यहाँ पर एम मार्क कर दिया। एम को वाई से ज्वाइन करने के बाद हमें एम वाई जो लाइन सेगमेंट मिलेगा वो होगा एक्स वाई पर परपेंडिकुलर। आई होप आपको इस वीडियो के सभी क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे, स्टेप्स आपने समझ लिए होंगे, ठीक है। फिर भी कोई प्रॉब्लम रह जाती है तो आप हमें comment box में राइट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको अपना नंबर प्रोवाइड करा देता हूँ, व्हाट्सअप नंबर, वहाँ पर भी अपनी प्रॉब्लम आप शेयर कर सकते हैं। तो बस आज की वीडियो में इतना ही।